आपसे फ्रेंड्स का मैं हार्दिक स्वागत करता हूं अपने YouTube channel VISA GUIDE vlog पे। फ्रेंड्स आज मैं आपको लेके जाऊंगा Nepal और Nepal में आज मैं आपको घुमाऊंगा Nepalganj का सबसे बड़ा वाटर पार्क जिसका नाम है वंडरलैंड वाटर पार्क। वहां मैं आज मैं आपको लेके जाऊंगा और Nepal में बहुत ही खूबसूरत वाटर पार्क है और इसका जो इसका जो फ़ीस है यहाँ जाने का वो भी बहुत कम है, एंट्री फ़ीस जो है बहुत कम है, बहुत कम पैसे में आप घूम सकते हो Nepal. तो आज मैं आपको Nepal लेके चलूँगा केवल पैंतीस रुपये में। पैंतीस रुपये में आप थर्टी फाइव रुपीज़ में आज आप Nepal घूम सकते हैं। आज मैं आपको लेके चलूँगा Nepal और घुमाऊँगा आपको ट्रेन से। छोटी लाइन की ट्रेन है जो कि बहराइच से Nepalganj रोड, Nepalganj रोड जो है ये ये यूपी में और बहराइच सिटी के अंदर एक स्टेशन है। Nepalganj रोड जो है वो आखिरी स्टेशन है, उसके बाद Nepalganj सिटी चालू हो जाता है। Nepalganj सिटी जो है वो बांके ज़िला का हेडक्वार्टर है और ये Nepal में बाकी ज़िला है उसका हेडक्वार्टर है Nepalganj. और Nepalganj रोड जो स्टेशन है उसका वो इंडिया में ही पड़ता है, रुपैडिया में, और वहाँ पहुँचोगे उसके आगे आपको Nepal पड़ जा Nepal आपको मिल जाएगा। तो आज मैं आपको लेके चलूँगा, आपको दिखाऊँगा। तो फ्रेंड्स आप ये देख सकते हो ये बहराइच रेलवे स्टेशन है। आपको अगर Nepal जाना है बहुत कम पैसे में तो आप लखनऊ से या दिल्ली से या फिर मुंबई से, आप जहाँ भी रहते हैं आप वहाँ से डायरेक्ट आप लखनऊ आइए और लखनऊ आने के बाद आप बस से या ट्रेन से आप आ सकते हैं बहराइच। अगर आप ट्रेन से आ रहे हैं तो आपको लखनऊ से आना पड़ेगा गोंडा, क्योंकि लखनऊ से डायरेक्ट बहराइच के लिए कोई ट्रेन नहीं है। और अगर आप गोरखपुर साइड से आ रहे हैं तो आपको गोंडा के लिए, मतलब आपको किधर से भी आना है तो आप गोंडा ही आओगे, गोंडा से आपको ट्रेन मिलेगा। अब लखनऊ से बहराइच का कोई ट्रेन नहीं है। लखनऊ से बहराइच अगर आपको आना है तो आप बस से आओगे। और ये आप देख सकते हो समय सारणी है, इसमें जो ट्रेनें हैं वो आपका मैलानी और आपका गोंडा, गोंडा जंक्शन रेलवे स्टेशन है और बहुत बड़ा रेलवे स्टेशन है। आपको वहाँ गोंडा जंक्शन से आपको पूरे भारत के लिए ट्रेन आपको मिलेगा। और जो छोटी लाइन की ट्रेनें हैं वो बहराइच से Nepalganj रोड के लिए है। तो अगर आपको Nepal जाना है तो यहाँ बहराइच आने के बाद आपको यहाँ पर ट्रेन चेंज करना पड़ेगा। तो इस जर्नी में मैं आपको दिखाऊँगा पैंतीस रुपये में कैसे आप Nepal पहुँच जाते हो। आप फ़्लाइट से जाएंगे तो आपका बारह से पंद्रह हज़ार पड़ेगा, लेकिन मैं आपको ये छोटी लाइन की ट्रेन आप देख रहे हैं, इस ट्रेन से मैं आपको Nepal लेके चलूँगा और आपको Nepal घुमाऊँगा। इसका जो फेयर है, इसका जो किराया है वो पैंतीस रुपये है। फ़िलहाल तो पैंतीस रुपये है, बहुत पहले की बात है, आज से सात आठ साल पहले, तो आपको यकीन नहीं होगा इस ट्रेन का किराया, बहराइच से Nepalganj जाने का किराया। बहराइच से Nepal की जो दूरी है वो फिफ्टी किलोमीटर है और इसका जो किराया था वो नौ रुपये था। लेकिन आज चार पाँच साल के बाद टिकट का जो किराया, टिकट का जो रेट है, टिकट का जो प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा हो गया। तो अभी अगर बात की जाए इस टाइम का जो टिकट है वो पैंतीस रुपये है। आप ट्रेन देख सकते हो कि ये ये पैसेंजर ट्रेन है और छोटी लाइन की ट्रेन है और ट्रेन की सीट आप देख सकते हो इस पर गद्दा उद्दा भी नहीं है।
और एकदम नॉर्मल ट्रेन है, सादी ट्रेन है और ठीक है क्योंकि यहाँ पे आबादी काफ़ी कम है। आप ट्रेन में देख सकते हो, ट्रेन में भीड़ भी ज़्यादा नहीं है, स्टेशन पे भी भीड़ नहीं है, क्योंकि ये जो शहर है बहराइच बहुत ही खूबसूरत शहर है और यहाँ पर ज़्यादा लोग नहीं हैं, बाहर के ज़्यादा टूरिस्ट यहाँ पर नहीं आते हैं और बहुत से लोगों को ये रूट पता भी नहीं है। अधिकतर जो लोग Nepal जाते हैं वो सोनौली बॉर्डर होके या फिर आप ये बिहार में रक्सौल बॉर्डर होके जाते हैं और बढ़नी बॉर्डर होके जाते हैं। ये जो जो बॉर्डर है, Nepalganj बॉर्डर है, रुपैठिया बॉर्डर है, बहुत कम लोग जाते हैं। तो ट्रेन चल रही है और मैं ट्रेन में बैठा हूँ और आपको मैं पूरा एक एक चीज़ आपको एक्सप्लोर करके आपको बताऊँगा। तो अगर आपको Nepalganj आना है, तो अगर आप कम पैसे में ट्रैवल करना चाहते हैं Nepal, तो आप भारत में कहीं भी रहते हैं, हिंदुस्तान में कहीं भी रहते हैं, आप वहाँ से ट्रेन लीजिए सीधे लखनऊ के लिए या गोंडा के लिए। अगर आप लखनऊ आ रहे हैं तो लखनऊ से आपको बस करना पड़ेगा। अगर आप गोंडा आ रहे हैं तो गोंडा से आपको बहराइच के लिए दूसरी ट्रेन मिल जाएगा, वो एक्सप्रेस ट्रेन रहेगा, वो भी आपको मिल जाएगा। आप जैसे अब ये मैं आ गया हूँ Nepalganj रेलवे स्टेशन पे और इस रेलवे स्टेशन के आगे पटरी ख़त्म है, यहाँ से आगे ट्रेन नहीं जाता है क्योंकि इसके बाद Nepalganj चालू हो जाता है। Nepalganj जो है वो Nepal देश में एक सिटी है, बाकी ज़िला, बाकी डिस्ट्रिक्ट का, बाकी ज़िला का हेडक्वार्टर है Nepalganj. तो बहुत बड़ी मार्केट है और बहुत बड़ा शहर है। तो यहाँ से आगे पटरी नहीं है क्योंकि इसके आगे Nepal, दूसरा देश Nepal चालू हो जाता है। तो ये भारत का आखिरी स्टेशन है और यहाँ मैंने उतर लिया है। अब यहाँ से आपको बॉर्डर तक जाने के लिए आप देख सकते हो ये Nepalganj का रेलवे स्टेशन है। यहाँ पर रिजर्वेशन टिकट भी आपको मिल जाएगा और नॉर्मल टिकट भी आपको मिल जाएगा। ये छोटी लाइन है, एक्सप्रेस ट्रेन यहाँ पे नहीं चलता है। आप कभी भी यहाँ आओगे तो आपको छोटी लाइन से ही आना पड़ेगा और जो ट्रेन आपको मिलेगा वो आपको बहराइच से ही मिलेगा, नानपारा से आपको ट्रेन मिलेगा। दो जंक्शन, एक जंक्शन है नानपारा जंक्शन और आपका एक है बहराइच। आप अगर चाहो तो डायरेक्ट आप बस से भी आ सकते हो। ये सामने आप देख रहे हैं Nepalganj रेलवे स्टेशन स्टेशन है और अगर आप चाहो तो बस से आ सकते हो। ये रुपैडिया अंतर्राज्यीय बस अड्डा है। यहाँ पर जो बस है वो बस की सर्विस आपको जयपुर, हरिद्वार, शिमला, मंसूरी, दिल्ली के लिए आपको डायरेक्ट बस मिल जाएगा। दिल्ली से अगर आप आना चाहते हो तो डायरेक्ट आप बस लीजिए दिल्ली से रुपैडिया। आपने बस देखा भी होगा दिल्ली से रुपैडिया के लिए, तो आप बस लेके आ सकते हो। अगर आप हरिद्वार में रहते हो या फिर आप उत्तराखंड में रहते हो तो हरिद्वार से भी डायरेक्ट बस आता है रुपैडिया के लिए, तो आप हरिद्वार से रुपैडिया भी आ सकते हो। तो फ्रेंड्स, बस अड्डे से उतरने के बाद और ट्रेन स्टेशन से उतरने के बाद आप जाएंगे सीधे बॉर्डर। मैंने बॉर्डर की वीडियो नहीं बनाई क्योंकि बॉर्डर पर जो मोबाइल से रिकॉर्डिंग करना अलाउ नहीं है और जो सुरक्षा की दृष्टि है उसके ध्या-, उसको ध्यान में रखते हुए मैंने जो बॉर्डर पे रिकॉर्डिंग नहीं किया है। रिकॉर्डिंग करना भी नहीं चाहिए, इंटरनेशनल बॉर्डर जितने भी है वहाँ पे रिकॉर्डिंग नहीं करना चाहिए। अगर आप करते हैं तो ये गलत है। और अभी मैं आ चुका हूँ Nepal के अंदर और ये आप देख रहे हो ये Nepal, Nepal में बाकी डिस्ट्रिक्ट है, बाकी डिस्ट्रिक्ट में वहाँ का हेडक्वार्टर है Nepalganj. तो वहाँ पर ये आपका वंडरलैंड वाटर पार्क है। आज मैं यहीं आपको लेके चलूँगा, इसको एक्सप्लोर करूँगा और आपको बताऊँगा। तो बात करें वंडरलैंड वाटर पार्क की तो ये Nepalganj में बॉर्डर से अगर बात की जाए तो बॉर्डर से केवल आपका सात से आठ किलोमीटर है और उसके लिए आपको बस मिल जाएगा। बस का जो किराया है वो आपका थर्टी रुपीज़ Nepali है, उसको आप पे करके बस से आप आ सकते हो यहाँ पे। और ये आपको मैं अंदर का सीन दिखा रहा हूँ वंडरलैंड वाटर पार्क का। अगर इस वाटर पार्क की बात की जाए तो यहाँ की जो फ़ीस है वो आपका चार सौ रुपये इंडियन है और इसको आपको पे करना है चार सौ रुपये इंडियन। Nepali की बात की जाए तो आप उसको चेंज कर सकते हो तो चार सौ रुपये चार सौ रुपये इंडियन आपका पड़ेगा। और इसमें आपको कपड़ा मिलेगा और साथ ही साथ आप, आपको कपड़ा मिलेगा, आपको लॉकर मिलेगा। तो पाँच सौ रुपये पाँच सौ छः सौ रुपये में टोटल आपका जो खर्चा यहाँ पे लगेगा, लॉकर का, कपड़ा का और लॉकर का, कपड़ा का और आपका जो एंट्री टिकट है वो आपका चार सौ रुपये, तो पाँच सौ छः सौ सात सौ रुपये आपका लग जाएगा, छः सौ सात सौ रुपये आपका लग जाएगा। आप ये देखिए यहाँ पर आपको कॉस्ट्यूम मिलेगा, तो इसको आपको लेना है, पहनना है और पहनने के बाद आप जा सकते हो। अगर मैं यहाँ बात करूँ असेसमेंट की तो यहाँ पर सब कुछ आपको मिलेगा। वाटर पार्क पर जितना जितना फैसिलिटी होना चाहिए वो सारा फैसिलिटी आपको इस वाटर पार्क में मिलेगा। आप वैसे तो Nepalganj में बहुत कुछ है घूमने के लिए, लेकिन वाटर पार्क यहाँ का बहुत ही अच्छा है और बहुत ही खूबसूरत वाटर पार्क है। इस वाटर पार्क को आप एक्सप्लोर करेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा और बहुत ही मज़ा आएगा। और ये वाटर पार्क में बहुत सा बहुत कुछ है करने के लिए और बहुत कुछ है देखने के लिए। तो आप कभी भी अगर Nepalganj आते हैं घूमने के लिए तो आप इस वाटर पार्क में ज़रूर आइएगा और यहाँ पर आप एक्सप्लोर करिएगा अच्छे से। की बात की जाए तो Nepal में सबसे बड़ा, Nepalganj में सबसे बड़ा वाटर पार्क है। यहाँ पर तीन वाटर पार्क है, लेकिन ये जो वाटर पार्क है ये सबसे बड़ा वाटर पार्क है, इसलिए मैं इस वाटर पार्क में आया। बाकी यहाँ पर एक वाटर पार्क और है जिसका नाम है Mero planet water park. Water park वो थोड़ा सा छोटा है, लेकिन जो वंडरलैंड वाटर पार्क है ये बहुत ही बड़ा है और इसमें बहुत कुछ करने के लिए हमने बहुत ज़्यादा रिकॉर्डिंग इसमें नहीं किया, क्योंकि जो मेन मेन है वो मैंने रिकॉर्ड कर लिया है। ज़्यादा रिकॉर्डिंग मैंने इसलिए नहीं किया क्योंकि मोबाइल जो है, कैमरा जो है वो अगर पानी में चला जाएगा तो वो ख़राब हो जाएगा। इसलिए हमने जो जो डिटेल्स है वो मैंने आपको बताया किस तरीके से आप Nepalganj जा सकते हो, किस तरीके से आप Nepal घूम सकते हो। अगर आप फ़्लाइट से आते हो तो आपका पंद्रह से सोलह हज़ार रुपये लगेगा और बस से आप आते हो तो भी आपका अच्छा खासा पैसा लगेगा। लेकिन अगर आप इस तरीके से आते हो, आप ट्रेन से आते हो तो आपका बहुत कम खर्चा लगेगा, बहुत कम खर्चे में आप जा सकते हो। आप Nepalganj में वाटर पार्क घूमने के बाद आप अगर चाहो तो Nepalganj से बस काठमांडू के लिए जाता है, आप काठमांडू के लिए बस भी ले सकते हो। और अगर आप चाहो, अगर फ़्लाइट से आप जाना चाहते हो Nepalganj से काठमांडू तो उसके लिए आपको फ़्लाइट मिल जाएगा। फ़्लाइट की अगर मैं फेयर की बात करूँ तो वो फेयर आपका इंडियन करेंसी अगर बात करता हूँ तो तीन हज़ार से चार हज़ार के बीच में आपको मिल जाएगा। अगर सीजन ऑफ है तो अगर आप इमरजेंसी में लेंगे, जल्दी लेंगे तो जो टिकट है वो आपका चार हज़ार से पाँच हज़ार के आसपास आपको मिलेगा। मैं जो भी बात कर रहा हूँ इंडियन करेंसी में बात कर रहा हूँ। और अगर मैं Nepali करेंसी की बात करूँ, इंडिया का दस हज़ार Nepal का सोलह हज़ार बनता है। तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखिए। और यहाँ पर अगर आप आते हैं घूमने के लिए, आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत है और पानी इसका हरा हरा लग रहा है, कुछ केमिकल इन्होंने मिलाया होगा। अभी जो मैंने आपको दिखाया पानी बहुत साफ़ था और यहाँ पर पानी काफ़ी हरा हरा लग रहा है। और ये जो आपको पीछे दिख रहा है इसके ऊपर आपको चढ़ना है, चढ़ने के बाद आपको फिसलना है। तो बहुत कुछ है इसमें करने के लिए। मैं वहाँ पे जब मैं गया घूमने के लिए तो वहाँ पर मैंने रिकॉर्ड नहीं किया। क्यों नहीं किया? क्योंकि वहाँ पे आपका कैमरा पानी में डूबने का डर है, मोबाइल फ़ोन डूबने का डर है, इसलिए मैंने जो रिकॉर्डिंग किया है वो खाली बाहर बाहर किया है। तो काफ़ी कुछ है यहाँ पे करने के लिए, काफ़ी कुछ है यहाँ पर देखने के लिए। अगर आपको, अगर आप फैमिली के साथ आना चाहते हैं तो फैमिली के साथ भी आप आ सकते हैं। बहुत ही अच्छा यहाँ का, बहुत ही अच्छा यहाँ पे है, बहुत ही खूबसूरत है और यहाँ पे हर चीज़ आपको मिलेगा देखने के लिए। और अगर आपको यहाँ पे खाना वाना खाना है तो उसके लिए भी यहाँ पर रेस्टोरेंट है, आपको बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको इस वाटर पार्क में ही आपको रेस्टोरेंट मिल जाएगा। और अगर खाने की बात करूँ तो आपका पाँच सौ, चार सौ से पाँच सौ रुपये खर्चा हो जाएगा। अगर आप तीन लोग हो, दो लोग हो तो पाँच सौ रुपये आपके लिए इनफ है। या आपका इंडिया का पाँच सौ रुपये, यहाँ का आठ सौ रुपये हो गया। तो आप पाँच सौ रुपये से आठ सौ रुपये में आप आराम से खा सकते हैं, पी सकते हैं। और ये आप, ये फ्रंट साइड आप देख सकते हैं इस वाटर पार्क का। और सबसे अच्छी बात यह है कि वाटर पार्क पे बहुत ज़्यादा भीड़ नहीं रहता है। ज़्यादा भीड़ जब हो जाता है तो भी मज़ा नहीं आता है घूमने में। तो आप देख सकते हो कि कितना खूबसूरत इसका पानी है और यहाँ पे घूमने में बड़ा ही मज़ा आता है। और इस वाटर पार्क में सबसे जो अच्छा बात यह है कि आपको यहाँ पर स्मोकिंग यहाँ पे अलाउड नहीं है। यहाँ पे आप ड्रिंक तो कर सकते हो लेकिन आप स्मोकिंग नहीं कर सकते हो। और रेस्टोरेंट, रेस्टोरेंट है यहाँ पे, आप खा भी सकते हो। स्मोकिंग यहाँ पे अलाउड नहीं है, स्मोकिंग आपको यहाँ अलाउड नहीं है। और ये वाटर पार्क का बाहर का है, यहाँ पे आप गाड़ी पार्किंग कर सकते हो। ये आप सामने देख रहे हो ये पार्किंग एरिया है। अगर आप अपनी गाड़ी से आते हैं, अगर आप कार से आते हैं या बाइक से आते हैं तो यहाँ पर आप पार्क कर सकते हैं। हम लोग आए थे बस से और अब हम लोग जाएंगे यहाँ से रिक्शा से। तो हम रिक्शा एक रोकते हैं, रिक्शा रोकने के बाद बैठेंगे। रिक्शा वाले को हमने किराया दिया सौ रुपये Nepali, और सौ रुपये Nepali जो कि आपके इंडिया में आप कैलकुलेट कर लीजिए कितना हुआ। तो हमने सौ रुपये Nepali दिया और रिक्शे पे बैठ के हम बॉर्डर तक जाएंगे। और बॉर्डर तक पहुंचने के बाद फिर हम वहां से ट्रेन लेंगे, बस भी मिलता है, बस भी ले सकते हैं। उसके बाद हम वापस इंडिया चले जाएंगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you so much, धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।